हेलो फ्रेंड्स मैं पारूल चोहान आपके फेवरिट यूट्यूब चैनल प्रेंडी स्टफ और स्टच बाई पारूल चोहान पर आपका वेल्कम करती हूँ फ्रेंड्स ये मेरा एक सूट सेट है जो मैंने रेडी किया है इसमें मैंने ये अफगानी शलवार बनाई है और ये कुर्टा है जो प्लेसवर्ट के साथ रेडी हुआ है चलिए फ्रेंड्स मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन देती हूँ ये देखें ये है कुर्टा इसमें मैंने नेक पर बॉटम का फाब्रिक लेकर के ये इधर से नेक क्रिएट किया है विद लेस ये देखें ये लेस है और सामने हमने ये पट्टी दी है ताइ पट्टी और उस पर हमने ये बटन्स आड़ उन करें ये फाइब बटन्स है जो इसके कलर से मैच करते हुए हमने लिये है ये देखें राउंड नेक के साथ हमने इसको रेडी किया है बैक इसका सिंपल नेक है और स्लीव पर भी हमने ये बॉटम का फाब्रिक लेकर ही ये एड करा है इधर और इसके एक साइड पर हमने ये पतली वाली लेस ये देखें पतली वाली लेस को लगाया है और आगे फ्रेंट पर नेक वाली लेस ही हमने इस पर लगाई ये देखें इसमें हमने नीचे पैनल पर बॉटम के फाब्रिक को ही लेते हुए वो ही पतली वाली लेस को उठा करके और नीचे बड़े वाली लेस को एड उन किया है ये देखें इसमें बैक में हमने खाली लेस को बड़े वाली जो लेस है वो लगाई है इसमें हमने बॉटम फाब्रिक नहीं दिया है इसके चाक पर भी हमने पतली वाली लेस को लिया है ये देखें ये ऐसे आता है ये है तो कॉटन फाब्रिक बड़ इसमें भी लाइनिंग को लगाया है लाइनिंग लगाने से थोड़ा ग्रेस फुल फाब्रिक हो जाता है पहनने में थोड़ा अच्छा लगता है ये दो और ये है इसका बॉटम जो की है अफगानी शलवार ये देखें इस पर हमने नीचे पॉचों पर ये प्लेट्स डालते हुए बीच में बॉक्स प्लेट्ट ये पीच में है बॉक्स प्लेट्ट फिर एक एक प्लेट इधर और नीचे ये पॉच्चे पर पतले वाली लेज जो हमने कुर्टे में ली है वो ही ये पतले वाली लेज हमने इधर लगाई है और इधर हमने ये कुर्टी का फैब्रिक आड़ किया ये देखें इसमें हमने फुल इलास्टिक दी है ये देखें फुल इलास्टिक है और साइड में इसमें पॉक्ट है आफगानी शलवार का आजकल बहुत ज़्यादा फैशन है ये और कॉटन में तो इसकी ग्रेस ही कुछ अलगाती है बहुत प्यारा लगता है ये अगर आपको मेरे डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट शेर जरूर कीजिए लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू